नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। मकर संक्रांति पर खिचड़ी खाने के पीछे क्या है मान्यता, जानकर आश्चर्य होगा आपको। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खाने के अपना एक अलग महत्व है, इसलिए कहीं कहीं पर मकर संक्रांति को खिचड़ी के नाम से भी जाना जाता है। मकर संक्रांति का यह पर्व प्रत्यक्ष रूप से भगवान सूर्य से जुड़ा है। इस दिन सूर्य भगवान उत्तरायण होते हैं और इस दिन सूर्य भगवान धनु राशि से परिवर्तन कर मकर राशि में आते हैं। यही कारण है कि मकर संक्रांति को सूर्य संक्रांति भी कहा गया है। खिचड़ी अलग अलग रूपों में मकर संक्रांति को कई जगहों पर खिचड़ी के नाम से जाना जाता है और खिचड़ी के रूप में इसको मनाया जाता है। केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक में इसे संक्रांति और तमिलनाडु में इस पर्व को पोंगल के रूप में मनाया जाता है। पंजाब, हरियाणा में इस पर्व को लोहड़ी के रूप में मनाया जाता है। साथ ही असम में इस पर्व को बिहू के रूप में मनाया जाता है। बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खाने की प्रथा बहुत पहले से चली आ रही है। आज भी मकर संक्रांति के दिन इन राज्यों में खिचड़ी पकाने और खाने की अनूठी परंपरा है। खिचड़ी का महत्व। मकर संक्रांति को खिचड़ी के रूप में मनाए जाने के पीछे बहुत ही पौराणिक और शास्त्रीय मान्यताएं हैं। मकर संक्रांति के इस पर्व पर खिचड़ी का काफ़ी महत्व है। खिचड़ी को आयुर्वेद में सुंदर और सुपाच्य भोजन की संज्ञा दी गई है। साथ ही खिचड़ी को स्वास्थ्य के लिए औषधि माना गया है। प्राचीन चिकित्सा पद्धति आयुर्वेद के अनुसार जब जल नेति की क्रिया की जाती है तो उसके बाद केवल खिचड़ी ही खाने को दी जाती है। खिचड़ी की शास्त्रीय मान्यता। शास्त्रीय मान्यता के अनुसार मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी खाने का बहुत ही महत्व माना गया है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन चावल, दाल, हल्दी, नमक और सब्जियों को मिलाकर खिचड़ी बनाई जाती है और इस खिचड़ी में सहायक व्यंजन के रूप में दही, पापड़, घी और अचार का मिश्रण भी किया जाता है। आयुर्वेद और ज्योतिष में खिचड़ी का महत्व। शास्त्रों में चावल को चंद्रमा का प्रतीक माना गया है। काली उड़द की दाल को शनि का प्रतीक माना गया है। हल्दी बृहस्पति का प्रतीक है। नमक को शुक्र का प्रतीक माना गया है। हरी सब्जियां बुध से संबंध रखती है। खिचड़ी की गर्मी व्यक्ति को मंगल और सूर्य से जोड़ती है। तो इस प्रकार खिचड़ी खाने से सभी प्रमुख ग्रह मजबूत मजबूत हो जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि मकर संक्रांति के दिन नए अन्न की खिचड़ी खाने से शरीर पूरे साल आरोग्य रहता है। तो दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।